नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे बोस्टन चाय पार्टी या Boston Tea Party के बारे में, जो अमेरिका के इतिहास की एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है। 18वीं शताब्दी ईस्वी का समय था, जो अभी वर्तमान में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, उसके पूर्वी हिस्से में ब्रिटेन के तेरह उपनिवेश या फिर तेरह कॉलोनी हुआ करती थी। सरल शब्दों में कहें तो यहाँ तेरह स्टेट थी जो ब्रिटेन के गुलाम हुआ करती थी। इन तेरह ब्रिटिश कॉलोनी या तेरह उपनिवेश के नाम थे Georgia, South Carolina, North Carolina, Virginia, Maryland, Delaware, New Jersey, Pennsylvania, New York, Connecticut, Rhode Island, Massachusetts, New Hampshire. सन 1756 से सन सत्रह ईस्वी के बीच में ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में सप्तवर्षीय युद्ध या फिर सेवन ईयर्स वॉर हुआ था। इस युद्ध में ब्रिटेन की आर्थिक स्थिति बहुत ही ज़्यादा खराब हो चुकी थी। ब्रिटेन ने सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में चाय, सीसा, कागज, सिक्का और कुछ अदर मटेरियल पे सीमा शुल्क या फिर कस्टम ड्यूटी लगा दिया। अब ये इन जितने वस्तुओं पे ब्रिटेन ने सीमा शुल्क या फिर कस्टम ड्यूटी लगाया था, इन सभी वस्तुओं को अमेरिका ब्रिटेन से ही खरीदता था। जो अमेरिकन कॉलोनी हुआ करती थी वो ब्रिटेन से ही ये सब सामान खरीदती थी। अब कस्टम ड्यूटी लगने के कारण इन सामान की जो दाम है वो काफ़ी ज़्यादा है, प्राइस बढ़ गया। अमेरिकन लोगों ने इसका जमकर विरोध किया। जब अमेरिकन लोगों का विरोध अत्यधिक बढ़ने लगा तो 1770 ईस्वी में British prime minister Lord North ने कागज, सीसा और रंगों पर से टैक्स हटाने की घोषणा की, लेकिन चाय पर से टैक्स नहीं हटाया। ये वो समय था जब ब्रिटेन हर साल अमेरिका में लगभग 545 टन चाय बेचती थी। अमेरिका ने ईस्ट इंडिया कंपनी की जो महंगी चाय हो चुकी थी कस्टम ड्यूटी लगने के बाद में, उसका पूर्णतः बहिष्कार करना शुरू कर दिया और इसके जगह पे इलीगली अवैध रूप से डच ईस्ट इंडिया कंपनी से चाय की स्मगलिंग शुरू कर दी, जिस कारण ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बहुत ही ज़्यादा नुकसान होने लगा। मई सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में ब्रिटिश संसद ने टी एक्ट पारित किया, जिसके तहत ईस्ट इंडिया कंपनी को यह अधिकार दिया गया कि वह ब्रिटिश शासित जितने भी उपनिवेश है, जितने भी कॉलोनी है, सरल शब्दों में कहें तो ब्रिटेन का जहाँ जहाँ उस वक्त शासन था वहाँ पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बिना किसी कस्टम ड्यूटी के, बिना किसी अतिरिक्त शुल्क के चाय का व्यापार, टी का जो है वो व्यापार ट्रेड कर सकती थी। लेकिन जैसे ही ये ईस्ट इंडिया कंपनी की चाय से लदी हुई जहाज अमेरिकन पोर्ट या बंदरगाह पे पहुंचती थी तो वहाँ के जो ब्रिटिश अधिकारी होते थे वह इस पे मनमाना टैक्स लगा देते थे, जिस कारण जो है चाय के दाम में गिरावट नहीं हो रही थी। इस कारण अमेरिकन जो है अब भी जो है ये टी एक्ट पारित होने के बाद भी ब्रिटेन की चाय का बहिष्कार कर रहे थे और डच ईस्ट इंडिया कंपनी से सस्ते दामों पर चाय की तस्करी या फिर स्मगलिंग शुरू कर दी थी। चाय की तस्करी करने वालों में जॉन हैंकॉक और सैमुअल एडम्स का नाम सबसे ऊपर था, जो अमेरिकन क्रांतिकारी थे। जॉन हैंकॉक और सैमुअल एडम्स दोनों अमेरिकन क्रांतिकारी थे और यह ब्रिटेन की चाय के बहिष्कार में, बहिष्कार करने में ये सबसे अग्रणी थे और इसके बदले में ये लोग चाय की तस्करी या फिर स्मगलिंग जो है वो डच ईस्ट इंडिया कंपनी के जरिए कर रहे थे। इनका नारा था नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, यानी अगर प्रतिनिधित्व नहीं है हमारा तो कर भी नहीं देंगे, टैक्स भी नहीं देंगे।
16 दिसंबर 1773 ईस्वी को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की तीन जहाज जो है वो चीन से चाय की पेटियां लेकर के बोस्टन बंदरगाह पहुंचती है। अमेरिकन क्रांतिकारियों के कहने पे बोस्टन बंदरगाह पे जो बोस्टन पोर्ट पे जो काम करने वाले वर्कर थे उन्होंने ब्रिटिश जहाज से चाय की पेटियां उतारने से इनकार कर दिया और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जहाज को वापस लौट जाने को कहा। जिसके बाद बोस्टन के गवर्नर ने वर्कर्स को यह आदेश दिया कि वह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जहाज से चाय की पेटियां उतारे। इसके बाद जो है जब बोस्टन के गवर्नर ने क्रांतिकारियों की बात को ठुकरा दिया तो क्रांतिकारी उग्र हो गए और वो जहाज पे चढ़ गए और लगभग 90 टन जो है वो चाय की पेटी पानी में फेंक दिया। इसी घटना को अमेरिका के इतिहास में Boston Tea Party या फिर बोस्टन चाय पार्टी कहता है। इस घटना ने अमेरिकन को ब्रिटिश शासन के खिलाफ विद्रोह करने के लिए एक बहुत ही अत्यधिक साहस दिया और यहीं से जो है वो अमेरिकन रिवॉल्यूशन की ब्रिटिश ब्रिटिश शासन के खिलाफ में यहीं से Boston Tea Party की घटना से ही शुरुआत हुई। तो यह था Boston Tea Party की घटना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।